नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube channel top trending GK में। दोस्तों, इस वीडियो में देखने वाले हैं CISF HCM का जो Exam 30 October 2023 को टोटल तीन शिफ्ट में कंडक्ट हुआ है। इसमें आपके ASI, STENO और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का जो एग्जाम था आज आपके 30 अक्टूबर को हुआ है। इसके बाद 31 अक्टूबर को ट्रेड्समैन का ड्राइवर का एग्जाम होने वाला है। तो फिलहाल यहाँ पर 30 अक्टूबर के तीनों पारी में पूछे गए, उनमें से इस वीडियो में फिलहाल रहेंगे दो शिफ्ट में पूछे गए जीके के सवाल। सबसे पहले अपन कंटिन्यू करेंगे फर्स्ट शिफ्ट में जो आठ तीस से दस तीस एम वाली शिफ्ट है, इसमें पच्चीस जीके के सवाल पूछे गए थे। पूरे के पूरे एग्जैक्ट सवाल स्टूडेंट ने टेलीग्राम पर भेज दिए। तो सभी कैंडिडेट का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने रियल और ऑथेंटिक सवाल भेजे। तो जिन्होंने एग्जाम दिया है एज ए आंसर की आपके जीके की रहेगी, पच्चीस में से आप कितने क्रैक कर पा रहे हो। और इसी वीडियो में लास्ट में अपन देखेंगे सेकंड शिफ्ट में पूछे गए जीके के 25 में से 21 सवाल मिले हैं। और कल मॉर्निंग में यानी आपको 31 अक्टूबर को मॉर्निंग में थर्ड शिफ्ट के सभी 25 के 25 क्वेश्चंस का वीडियो मिल जाएगा। तो न्यू कैंडिडेट जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर देना ताकि जैसे ही लेटेस्ट अपडेट आए वो आपके पास मिल सके। pdf फाइल के लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है। पूरी pdf फाइल यहाँ पर अवेलेबल हो जाएगी। टेलीग्राम चैनल के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर टेलीग्राम पर सर्च कीजिएगा at the rate top trending G K, ये सर्च कर सकते हो at the rate trend G K, वहाँ से आपको चैनल ज्वाइन कर लेना है। तो शुरुआत करते हैं फर्स्ट शिफ्ट में CISF 30 अक्टूबर की प्रथम पारी में पूछे गए सभी जीके के सवाल एक एक करके देखते हैं, 25 के 25, उसके बाद सेकंड शिफ्ट की। सवाल है कि प्रबुद्ध भारत पत्रिका किसके द्वारा प्रकाशित की जाती थी? प्रबुद्ध भारत है ये रामकृष्ण मिशन के द्वारा प्रकाशित की जाती थी। रामकृष्ण मिशन द्वारा प्रकाशित अंग्रेजी भाषा की एक मासिक पत्रिका थी। इसका संपादन उत्तराखंड के मायावती स्थित अद्वैत आश्रम से होता था। तो ये हो जाएगा रामकृष्ण मिशन की पत्रिका प्रबुद्ध भारत। अगला सवाल नंबर टू, तीस्ता नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तीस्ता नदी की बात करें तो पाउहुंद्री माउंटेन, ये है दोस्तों पूर्वी हिमालय में स्थित माउंटेन है जिसका नाम है पाहुंद्री माउंटेन। तो इस पर्वतमाला में स्थित है, सिक्किम राज्य में है और यहाँ से कांगसे ग्लेशियर है, उसके पास चारामू झील है। तो इस माउंटेन में स्थित चारामू झील से निकलती है तीस्ता नदी जो कि सिक्किम राज्य में पड़ती है। ये नदी ब्रह्मपुत्र की है, वो ट्राइब्यूटरी है और सिक्किम तथा पश्चिम बंगाल से होते हुए बांग्लादेश से ये बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र में मिल जाती है तीस्ता रिवर। आगे बढ़े उससे पहले आपके सामने बेहतरीन डील है जो कैंडिडेट विशेषकर एसएससी जीडी 2024 एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं। आप कोई भी एग्जाम दो, जब तक मॉक टेस्ट नहीं देंगे एग्जाम में पचास परसेंटेज तैयारी आपकी अधूरी है। तो बेहतरीन डील चल रही है मॉक टेस्ट के लिए Testbook पर सभी एग्जाम्स के लिए एसएससी जीडी स्पेशल 2024 के लिए यहाँ पर TTGK के कूपन कोड यूज करके लोवेस्ट प्राइस, सबसे कम प्राइस में आपको yearly Testbook pass pro मिल रहा, पास नहीं पास प्रो मिल रहा। पास प्रो का मतलब जो भी एग्जाम की तैयारी करते हो, Testbook पास का मतलब यही है कि सभी एग्जाम्स के मॉक टेस्ट एक पास में, जो रेलवे का एग्जाम आए, चाहे एसएससी का आए, बैंकिंग का आए, आपके कोई स्टेट पुलिस का है, टीचर्स का है, सभी एग्जाम्स के मॉक टेस्ट एक पास में मिल जाते हैं और वो भी काफ़ी किफ़ायती प्राइस में। वैसे Testbook पास हमेशा चार सौ निन्यानवे रुपये में रहता है। अब ये जो मंथ एंड में केवल एक बार सेल आती है तो इसका आप फायदा उठा सकते हो। टू सिक्सटी नाइन रुपये में Testbook pass yearly pass pro आपको मिलने वाला है। पास प्रो में एक क्या होता है, प्रीवियस ईयर के जो भी पेपर होते हैं ना, वो मॉक फॉर्म में आप अटेम्प्ट कर सकते हो। जैसे एसएससी जीडी इससे पहले सत्रह में हुआ है, इक्कीस में हुआ है, बाईस में हुआ, उन सभी के आपके पेपर मॉक फॉर्म में आपको मिल जाएंगे, उस पर आधारित टेस्ट मिल जाएंगे। तो अभी जो डील चल रही है एक दिन में एक रुपये से भी कम प्राइस में, इसको जरूर ग्रैब करना। आने वाले किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की आप तैयारी करते हो, चाहे दिल्ली पुलिस कांस्टेबल हो, एसएससी जीडी हो, अदर जो भी स्टेट पुलिस हो, सेंट्रल लेवल एग्जाम्स हो, सभी छह सौ प्लस एग्जाम्स के मॉक टेस्ट एक पास में मिलने वाले हैं। तो टीटीजी के कूपन कोड यूज करते हो अभी डिस्काउंट का लाभ उठाएगा, आज के लिए डील है। अगला सवाल नंबर थ्री, राज्य को छह से चौदह साल तक के सभी बच्चों को निःशुल्क तथा अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध करानी होगी, किस संविधान संशोधन में ये प्रावधान किया गया? तो छियासी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुआ है दो हज़ार दो में। इस अमेंडमेंट में ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य भी ऐड किया गया, आर्टिकल इक्कीस ए भी जोड़ा गया, इक्कीस ए में शिक्षा का अधिकार दिया गया और राज्य को छह से चौदह साल के सभी बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध करानी होगी। छियासी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट दो हज़ार दो में ये प्रावधान। नेक्स्ट यहाँ पर भारत में पहली जनगणना कब हुई? तो भारत में पहली जनगणना हुई थी अठारह सौ बहत्तर में, मेयो के काल में हुई थी, लॉर्ड हटाओ मेयो के काल में। और इसके बाद ये नियमित नहीं थी, नियमित जनगणना जो आपके दस वर्ष के अंतराल में होती, तो रिपन के काल में नियमित जनगणना अठारह सौ इक्यासी में स्टार्ट हुई। शुरुआत अठारह सौ बहत्तर मेयो, फिर रिपन के काल में नियमित जनगणना अठारह सौ इक्यासी में। अगला सवाल है, भारत के पहले quantum computing based telecom network link कहाँ स्थापित किया गया? करंट अफेयर का सवाल है। भारत का प्रथम क्वांटम कंप्यूटिंग आधारित टेलीकॉम नेटवर्क है, ये दिल्ली में संचार भवन और राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र कार्यालय के बीच में स्थापित किया गया। और ये जो क्वांटम जो मैकेनिज्म पर आधारित है, क्वांटम फिजिक्स पर आधारित जो ये टेक्नोलॉजी है, इसको हैक करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, कोई भी हैक नहीं कर सकता इस टेक्नोलॉजी को। और ये स्थापित हुई है दिल्ली में संचार भवन और राष्ट्रीय विज्ञान सूचना केंद्र के मध्य, राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र के मध्य। नेक्स्ट अपना सवाल है, खिलाफत दिवस कब मनाया गया? खिलाफत दिवस मनाया गया सत्रह अक्टूबर को, सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस को। खिलाफत समिति का गठन हुआ मार्च उन्नीस सौ उन्नीस में। खिलाफत आंदोलन उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ चौबीस तक। अब शुरुआत इसकी मोहम्मद अली और शौकत अली बंधुओं ने की थी मार्च उन्नीस सौ उन्नीस में, और खिलाफत दिवस सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस को। अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी का पहला सम्मेलन हुआ था चौबीस नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस को दिल्ली में महात्मा गांधी की अध्यक्षता में। ये कारण क्या है खिलाफत आंदोलन का? तुर्की खलीफा के पद को पुनः स्थापित करना। महात्मा गांधी जी ने भी इसका समर्थन दिया था सितंबर उन्नीस सौ बीस में कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में। नेक्स्ट अपना सवाल, फ़र्स्ट शिफ्ट का जो बोईता बंदना किस राज्य से संबंधित महोत्सव है? तो बोईता बंदना है ओडिशा का महोत्सव। कार्तिक पूर्णिमा पर जो जलाशय हैं, जल निकाय हैं, वहां पर ये फेस्टिवल बोईता बंदना ओडिशा में मनाया जाता है। 2023 में डब्ल्यूपीएल जो Tata WPL women's premier league हुई है, तो वुमेन्स प्रीमियर लीग में इमर्जिंग प्लेयर ऑफ द जो इस लीग किसे चुना गया है, इमर्जिंग प्लेयर है वो जो emerging player of the season चुना गया है वो यशितिका भाटिया को। तो यस्तिका भाटिया बनी है emerging player of the season. WPL 2023 ये पहला ही एडिशन है, इसमें प्लेयर ऑफ द सीरीज बनी है मुंबई इंडियंस की खिलाड़ी हेली मैथ्यूज। सबसे अधिक रन थे मैग लेनिन के, डीसी के खिलाड़ी थे, 345 रन थे मैग लेनिन का। मोस्ट विकेट थे हेली मैथ्यूज जो कि प्लेयर ऑफ द सीरीज बनी है। चैंपियंस कौन रही है डब्ल्यूपीएल 2023 में? विजेता रही है मुंबई इंडियंस और उपविजेता रही है Delhi Capitals. Powerful striker of the season रही है आरसीबी की खिलाड़ी सोफी डिवाइन। नेक्स्ट अपना सवाल है कौन सा विटामिन हार्मोन का काम करता है? तो विटामिन डी काम करता है हार्मोन के रूप में। ये विटामिन लीवर और किडनी है, यहाँ से विटामिन डी को सक्रिय हार्मोन में कन्वर्ट करते हैं लीवर किडनी, जिसे कैल्सीट्रियोल कहा जाता है। और ये दो विटामिन डी है सहायक है कैल्शियम की सांद्रता को कंट्रोल करने में। कैल्शियम क्या काम आता है? हड्डियों को मजबूती देता है। All India Trade Union Congress के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? A I T U C, All India Trade Union Congress के पहले अध्यक्ष थे लाला लाजपत राय। और ए I T U C है, इसका गठन है वो एन एम जोशी जी ने 31 अक्टूबर 1920 को किया। तो All India Trade Union Congress है ये दोस्तों भारत का सबसे पुराना ट्रेड यूनियन फेडरेशन है। वर्तमान में इसके अध्यक्ष है रामेंद्र कुमार, जो भारत का सबसे ओल्डेस्ट ट्रेड यूनियन फेडरेशन है, जिसकी स्थापना 31 अक्टूबर 1920 को हुई थी। मुंबई में स्थापित हुआ था एन एम जोशी जी के द्वारा लाला लाजपत राय की अध्यक्षता में। प्रधानमंत्री वय वंदना योजना कब शुरू की गई? ये योजना है औपचारिक, इसकी जो लॉन्चिंग हुई थी केंद्रीय वित्त मंत्री अरुण जेटली द्वारा 21 जुलाई 2017 को, और इस योजना की शुरुआत 4 मई 2017 को घोषणा हुई थी। योजना के तहत क्या होता है, 60 वर्ष से अधिक उम्र के व्यक्तियों को उनके द्वारा निवेशित राशि पर 8% का इंटरेस्ट है वो 10 वर्षों तक मिलता रहेगा। तो 60 वर्ष प्लस वाले व्यक्ति हैं उन्हें एज ए एफ डी के रूप में आप कह सकते हो 8% का इंटरेस्ट रेट मिलेगा 10 वर्षों तक। और ये योजना प्रधानमंत्री वय वंदना योजना है, एल आई सी के माध्यम से लागू की गई। तो 60 वर्ष या इससे अधिक आयु के सीनियर सिटीजन इसमें निवेश कर सकते हैं। एक व्यक्ति न्यूनतम यहाँ पर 1.5 लाख रुपए और अधिकतम 15 लाख रुपए इस स्कीम में निवेश कर सकता है। नेक्स्ट अपन देखते हैं यहाँ पर भारत एवं जापान के मध्य युद्ध अभ्यास एक्सरसाइज धर्म गार्जियन 2023 कौन सा एडिशन है? धर्म गार्जियन 2023 चौथा संस्करण है, जो कि 17 फरवरी से 2 मार्च 2023 तक जापान में शिगा प्रांत के कैंप इमाजू में आयोजित हुआ है। भारत और जापान के बीच में संयुक्त सैन्य अभ्यास है एक्सरसाइज धर्म गार्जियन, इसका चौथा एडिशन, जो भारतीय सेना की गढ़वाल राइफल्स रेजिमेंट की टुकड़ी यहाँ पर भाग ली है।
और मैं भारत और जापान के मध्य मिलिट्री एक्सरसाइज की बात करूं तो अभ्यास शिन्यू मैत्री, शिन्यू मैत्री भारतीय वायुसेना और Japan air self defence force के मध्य है। ये अभ्यास है धर्म गॉर्जियन के मौके पर आयोजित किया गया, जो कि 13 फरवरी से 2 मार्च 2023 तक है, कोमासु जापान में हुआ है। और नेक्स्ट यहाँ पर बात करूँ भारत और जापान का वीर गॉर्जियन है, तो वीर गॉर्जियन भी भारतीय वायुसेना और Japan air self defence force के मध्य 16 से 26 जनवरी 2023 को जापान के हयाकुरी हवाई अड्डे और इरुमा हवाई अड्डे पर आयोजित किया गया। भारत जापान के मध्य दोस्तों जिमेक्स 2022 है, ये छठा संस्करण जिमेक्स 2022 का हुआ है 11 सितंबर 2022 को बंगाल की खाड़ी में। इसके अतिरिक्त यहाँ पर भारत की प्रमुख युद्धाभ्यास आप देखेंगे तो भारत और अमेरिका के मध्य टाइगर ट्रंप, वज्र प्रहार अभ्यास, तरकश युद्धाभ्यास, cope India, red flag, spitting cobra, Sangam युद्धाभ्यास भारत अमेरिका के मध्य, भारत फ्रांस के मध्य डेजर्ट नाइट, स्काई रोज, गरुड़ युद्धाभ्यास, वरुण शक्ति युद्धाभ्यास ये भारत फ्रांस के मध्य, भारत रशिया के मध्य है इंदिरा युद्धाभ्यास, एविंद्र युद्धाभ्यास, पैसेज अभ्यास भारत रशिया के मध्य, भारत ब्रिटेन के मध्य। तो जितने भी लेटेस्ट युद्धाभ्यास करंट अफेयर्स हैं इसका वीडियो डाला हुआ है, आप देख सकते हो Indian military exercise top trending GK search करके या इंडियन ऑपरेशंस देख लेना, वहां से भी सवाल आ सकते हैं। भारत और बांग्लादेश के मध्य होता है दोस्तों संप्रति युद्धाभ्यास, और भारत ब्रिटेन के मध्य इंद्रधनुष युद्धाभ्यास, अजय वॉरियर, कोंकण युद्धाभ्यास भारत जापान के मध्य आपको बता दिया। भारत थाईलैंड के मध्य मैत्री होता है, इंडो थाई कॉर्पोरेट है, श्याम भारत होता है। भारत ऑस्ट्रेलिया के मध्य ऑस्ट्रा हिंद, पिच ब्लैक और ऑस इंडेक्स होता है। इंडोनेशिया के मध्य गरुड़ शक्ति होती है। ओमान के मध्य नासिम अल बहार होता है। जैयर अलबार भारत और कतर के बीच में होता है। हैंड इन हैंड भारत और चाइना के मध्य, और ये सभी प्रमुख युद्धाभ्यास है जो भारत के होते हैं। आप देख सकते हो सूर्य किरण होता है भारत और नेपाल के मध्य, डेजर्ट ईगल भारत और यूएई के मध्य होता है, मालाबार इंडिया यूएस और जापान ऑस्ट्रेलिया के मध्य। अगला सवाल है भारत का दूसरा बड़ा मैंग्रोव वन कौन सा? आप सभी को पता था सबसे बड़ा मैंग्रोव वन है सुंदरवन, जो कि पश्चिम बंगाल में। सेकंड सबसे बड़ा सुंदरवन के बाद यहाँ पर बड़ा है वो है भितरकनिका ओडिशा। ये भारत का दूसरा सबसे बड़ा मैंग्रोव वन है जो ब्राह्मणी और बेतरणी नदियों के संगम पर है, भितरकनिका ओडिशा। और सबसे ज़्यादा सुंदरवन है जो कि लगभग पैंतालीस फीसदी के आसपास है। सुंदरवन पश्चिम बंगाल में भारत में मैंग्रोव के तहत पाया जाने वाला लगभग कुल क्षेत्रफल का आधा हिस्सा सुंदरवन कवर करता है। और टोटल भारत में मैंग्रोव आवरण है 2021 की वन स्थिति रिपोर्ट के अकॉर्डिंग ऑलरेडी टीसीएस पूछ चुकी है चार हज़ार नौ सौ बानवे वर्ग किलोमीटर। आईएनएस अन्वेष क्या है? आईएनएस अन्वेष है ये एक जहाज है जो भारतीय नौसेना के लिए निर्मित एक मिसाइल रेंज इंस्ट्रूमेंटेशन जहाज है। इसे फ्लोटिंग टेस्ट रेंज जहाज भी कहा जाता है। ये डीआरडीओ के द्वारा डिजाइन और कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा निर्मित है। अगला सवाल, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा जारी भ्रष्टाचार सूचकांक 2022 में भारत के साथ कौन सा देश पिचासवें रैंक पर है? तो भारत के साथ एट्टी फिफ्थ रैंक पर भ्रष्टाचार सूचकांक 2022 में काफ़ी देश है। भारत के साथ गुयाना है, मालदीव है, नॉर्थ मैसेडोनिया है, सुरीनाम है, ट्यूनीशिया है, ये यहाँ पर संयुक्त रूप से पिचासवें स्थान पर है। 40 अंकों के साथ भारत एट्टी फिफ्थ स्थान पर आउट ऑफ 180 देशों में से भारत भ्रष्टाचार के मामले में एट्टी फिफ्थ रैंक पर है। और भारत के साथ साथ Guyana, Maldives, North Macedonia, Suriname, Tunisia ये सभी भारत के साथ हैं इसी सेम पोजीशन पर। सबसे कम भ्रष्ट देश है, सबसे कम भ्रष्टाचार होता है डेनमार्क में 90 अंक के साथ, 100 में से 90 अंक मिले हैं डेनमार्क को सबसे कम भ्रष्टाचार। इसके बाद फिनलैंड और न्यूजीलैंड सेकंड स्थान पर दोनों ही हैं। भूटान, भारत के पड़ोसी देशों की बात करें, भूटान की रैंक है 25वीं। चाइना में भ्रष्टाचार की रैंक एट्टी सिक्सटी फाइव है, भारत की 85 है। बांग्लादेश की बहुत ज़्यादा एक सौ सैंतालीसवीं, पाकिस्तान की भी बहुत ज़्यादा भ्रष्टाचार 140वीं, नेपाल में 110वीं रैंक। सबसे भ्रष्ट देश है ना वो सोमालिया है, 180वीं रैंक है वो सोमालिया की सबसे भ्रष्ट है। कितना भ्रष्ट हो सकता है सोमालिया जब भारत एट्टी फिफ्थ पर है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की साक्षरता पाँच प्रमुख राज्य कौन से? साक्षरता में पाँच प्रमुख राज्य आप देखेंगे तो बार बार ये लिस्ट आपके सामने मैं प्रेजेंट करता हूं जब भी साक्षरता का सवाल आता है तो ये आपकी कंठस्थ हो जानी चाहिए। प्रथम है केरला, सेकंड राज्य में मिजोरम, फिर त्रिपुरा, चौथे स्थान पर गोवा और पांचवें स्थान पर आप कहेंगे हिमाचल प्रदेश है। तो टॉप फाइव स्टेट है लिटरेसी में सबसे अधिक केरला, यूटी में सबसे अधिक साक्षरता है लक्षद्वीप की, उसके बाद दमन दीव, फिर पुदुचेरी, चंडीगढ़, दिल्ली। और वैसे ओवरऑल में केरला, मिजोरम, त्रिपुरा, गोवा, ये ध्यान रखिएगा के एम टी जी, ठीक है, के एम टी जी सबसे अधिक साक्षरता केरला, मिजोरम, त्रिपुरा, गोवा। सबसे कम लिटरेसी रेट है बिहार की, बिहार के बाद अरुणाचल प्रदेश की, तो नीचे से भी आपको फाइव पता होना चाहिए, बिहार, अरुणाचल प्रदेश, राजस्थान, झारखंड, आंध्र प्रदेश। भारत की लिटरेसी रेट है चौहत्तर पॉइंट जीरो चार, जिसमें पुरुष है बयासी पॉइंट चौदह और महिलाएं हैं पैंसठ पॉइंट छियालीस फीसदी साक्षर। अगला सवाल है, राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो नेशनल सांख्यिकी डे है, ये मनाया जाता है दोस्तों, ये सत्तरवां सवाल है, उनतीस जून को। उनतीस जून को ही क्यों? क्योंकि सांख्यिकी और आर्थिक योजना निर्माण के क्षेत्र में स्वर्गीय प्रोफेसर प्रशांत चंद्र महालनोबिस द्वारा किए गए उल्लेखनीय योगदान के लिए, तो यहाँ पर सांख्यिकी के लिए सबसे ज़्यादा योगदान है प्रशांत चंद्र महालनोबिस। तो उस हेतु 29 जून को उसकी जयंती को मनाया जाता है राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस। 2007 से कंटिन्यू 29 जून को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस के रूप में अपन मनाते हैं, 29 जून राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस। एसडीआर की फुल फॉर्म है, किस रेफरेंस में पूछा आप बताना। बाकी एसडीआर की काफ़ी फुल फॉर्म है, जिसमें से एक यहाँ पर इकोनॉमिक्स की है, स्पेशल ड्राइंग राइट्स हैं। ये आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का एक मॉनेटरी रिजर्व करेंसी है जो आईएमएफ ने क्रिएट की है, स्पेशल ड्राइंग राइट। नेक्स्ट सवाल है, प्रस्तावना में आपको स्वतंत्रता, समानता और बंधुता के आदर्श मिलेंगे, वो कहाँ से लिए गए हैं? तो ये फ्रांस की क्रांति, फ्रांस के संविधान से लिए गए हैं स्वतंत्रता, समानता और बंधुता के जो प्रस्तावना में आदर्श हैं।
अगला सवाल है, भारत के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के पदों के लिए चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवार को कितनी राशि निविदा देनी होती है? तो निविदा राशि के रूप में उन्हें देना होता है पंद्रह हजार रुपये। यदि यहाँ पर टोटल उम्मीदवार जो मत डालते हैं उसका एक बटा छः मत नहीं मिलते हैं तो वो आपके निविदा राशि है, वो जमानत राशि जब्त कर ली जाती है। तो पंद्रह हज़ार रुपये रुपये हैं वो सिक्योरिटी के रूप में, निविदा के रूप में सुरक्षा जमा राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति को करानी होती है। साथ ही साथ राष्ट्रपति को प्रस्तावक के रूप में कम से कम पचास निर्वाचक और अनुमोदक के रूप में भी पचास निर्वाचक सदस्य होने चाहिए उसके फेवर में। नेक्स्ट अपना है इंडिया विंस फ्रीडम किसकी आत्मकथा है? फर्स्ट शिफ्ट वाले कमेंट करके बताना। इंडिया विंस फ्रीडम का पूछा या फिर विंग्स ऑफ फायर का पूछा, कंफ्यूज हो रहे हैं। एक दोस्तों मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की आत्मकथा है वो इंडिया विंस फ्रीडम है, और विंग्स ऑफ फायर है एपीजे अब्दुल कलाम की। अब्दुल कलाम आज़ाद नहीं है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद है। तो एपीजे अब्दुल कलाम की आत्मकथा है विंग्स ऑफ फायर, को ऑथर उनके अरुण तिवारी हैं। और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की जो बायोग्राफी ऑटोबायोग्राफी है इंडिया विंस फ्रीडम है। तो दोनों को ही मैंने आपको बता दिया है। और प्रमुख मैं ऑटोबायोग्राफी ऑटोबायोग्राफी की बात करूँ, the story of experiment, the story of my experiments with truth, ये ऑटोबायोग्राफी है महात्मा गांधी जी की। How I become a Hindu Sitaram Goel की आत्मकथा है। A shot at history Rohit Brijnath की आत्मकथा है। Playing it my way Sachin Tendulkar की आत्मकथा है। The test of my life Yuvraj Singh की। Act against odds Sania Mirza. The race of my life Milkha Singh की आत्मकथा है। The bandit queen of India and Indian woman Phoolan Devi की आत्मकथा है। Matters of discretion Inder Kumar Gujral की ऑटोबायोग्राफी। सिक्स मशीन है क्रिस गेल की। फ्रीडम इन एग्जाइल चौदहवें दलाई लामा की। कॉन्ट्रोवर्शियल योर्स शोएब अख्तर की। Faster than lightning my autobiography Usain Bolt. My story Kamala Surya के आत्मकथा है, ये आ चुका ऑलरेडी माई स्टोरी वाला एसएससी में। रोमांसिंग विथ लाइफ देव आनंद की आत्मकथा। रागमाला है रविशंकर की। दस द्वार से सोपान तक ये हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा। एंड अनसूटेबल बॉय करण जौहर की। Mind without fear Rajat Gupta की। Growing up untouchable in India Vasant Mohan की। The style diary of Bollywood Diva Kareena Kapoor की आत्मकथा है। और बाकी ये आप देख सकते हो अनयूजुअल मेमोर ऑफ गर्ल्स ये अनु अग्रवाल की है। क्रैकिंग द कोड है आयुष्मान खुराना की, ये भी आ चुका है ऑलरेडी। एंटी बाल बाली समरंकल सत्यजीत रॉय की है। The fall of sparrow Salim Ali की है। And extraordinary life biography of Manohar Parrikar Sadguru Patil. Savarkar echoes from forgotten past Vikram Sampath की।
नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं सवाल, फीफा 2022 वर्ल्ड कप है, इसका मास्कट आपको पूछा किसका मास्कट है? लाइव। लाइव मास्कट है फीफा 2022 के वर्ल्ड कप का। लाइव का अर्थ होता है अरबिक भाषा में सुपर स्किल्ड प्लेयर है, बहुत ज़्यादा कौशल प्राप्त खिलाड़ी, इसका अर्थ हो जाएगा लाइव का। भारत में सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी? तो सभी को पता है हिंदी भाषा सबसे अधिक बोली जाती है। मातृभाषा के रूप में तैंतालीस पॉइंट तिरसठ फीसदी हिंदी को बोलते हैं। सेकेंड हाईएस्ट पूछे तो बंगा बंगाली है, हिंदी के बाद बंगाली है आठ पॉइंट जीरो तीन, बंगाली के बाद मराठी है छः पॉइंट छियासी, फिर चौथे स्थान पर आपकी आ जाएगी तेलुगु, पांचवें पर तमिल, छठे पर गुजराती, सातवें पर उर्दू। संस्कृत जो आठवीं अनुसूची में बाईस भाषा है उसमें सबसे कम बोली जाती है संस्कृत बाईस भाषाओं में से। गैर अनुसूचित जो आठवीं अनुसूची में भाषा नहीं है फिर भी सर्वाधिक बोली जाती है, यानी गैर अनुसूचित भाषा में सर्वाधिक भीली बोली जाती है एक पॉइंट जीरो चार करोड़। अब बात करूं पिछली 2001 की जनगणना से 2011 की जनगणना में अनुसूचित भाषाओं में उर्दू और कोंकणी ऐसी भाषाएं निकली कि इनके बोलने वालों की संख्या घटी है। अगला सवाल है सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली आदिवासी भाषा कौन सी है? तो सबसे अधिक जनजातीय भाषा है वो संथाली है। इसके अतिरिक्त जनजातीय भाषाओं की बात करें तो मुंडारी, हो, भूमिज, खड़िया, सावरा ये सभी जनजातीय भाषाएं हैं। ये भाषाएं आदिवासी भाषाएं झारखंड, छत्तीसगढ़, ओडिशा, पश्चिम बंगाल के ज़्यादातर हिस्सों में बोली जाती है। आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाएं, सवाल आ जाता है कि कौन सी है कौन सी नहीं है, तो ये सभी बाईस भाषाएं आठवीं अनुसूची में है। असमीज, बंगाली, बोडो, डोगरी, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, मितई, मराठी, नेपाली, ओडिया, पंजाबी, संस्कृत, संथाली, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू। अब इन भाषाओं में देखेंगे तो आपको इंग्लिश भाषा नहीं मिलेगी, ठीक है, तो ध्यान रखना इंग्लिश आठवीं अनुसूची में नहीं है। अब यहाँ पर शुरुआत में आठवीं अनुसूची में बात करने को तो है बाईस भाषा है, लेकिन सबसे पहले चौदह भाषा ही थी आठवीं अनुसूची में। पंद्रहवीं भाषा जो ऐड हुई थी वो सिंधी ऐड हुई थी। इक्कीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ में सिंधी को ऐड किया गया। फिर इकहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली को ऐड किया गया और बानवा संविधान संशोधन दो हज़ार तीन में बोडो, डोगरी, मैथिली और संताली को ऐड किया गया। अगला अंतिम सवाल इस शिफ्ट का, थियोसोफिकल सोसाइटी का हेडक्वार्टर कहाँ पर था? तो इसका हेडक्वार्टर मद्रास अडायर में, अडियार मद्रास में थियोसोफिकल सोसाइटी का अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय स्थापित किया गया था। इसकी स्थापना अठारह सौ पचहत्तर में थियोसोफिकल सोसाइटी की हुई है अमेरिका के न्यूयॉर्क सिटी में। तो जितनी भी इस प्रकार की सोसाइटी और समाज है उसका अलग से वीडियो डाला हुआ है, आप समाज Top Trending GK करके सर्च करना आपको मिल जाएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है। इसके संस्थापक में हेलेना ब्लावास्की, एक यूक्रेनी रहस्यवादी और थियोसोफी आंदोलन के प्रमुख विचारक, और हेनरी स्टील ओलकॉट, ये इनके फाउंडर। थियोसोफिकल सोसाइटी अठारह सौ पचहत्तर में अमेरिका न्यूयॉर्क में स्थापित।
नेक्स्ट अपनी शिफ्ट है, सेकंड शिफ्ट में पूछे गए बारह तीस से दो तीस वाली शिफ्ट है। इक्कीस जीके के सवाल देखते हैं सेकंड शिफ्ट के। पहला सवाल सेकंड के शिफ्ट का, राधा कृष्णन हरि कुमार यानी आर हरि कुमार हैं, ये वर्तमान में chief of the naval staff है, वो कौन से नंबर के हैं? तो ये पच्चीसवें चीफ ऑफ नेवल स्टाफ है। तो नेवी के प्रमुख आर हरि कुमार पच्चीसवें स्थान के ये चीफ ऑफ नेवल स्टाफ हैं और ये 30 नवंबर 2021 से वर्तमान में है। आप कहेंगे वर्तमान में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो मनोज पांडे है वो कौन से नंबर के हैं? तो ये उनतीसवें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है मनोज पांडे। और चीफ ऑफ एयर स्टाफ जो विवेक कुमार चौधरी है वो चौबीसवें नंबर के हैं। तो आपको पता होना चाहिए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है मनोज पांडे, नेवी स्टाफ है R Hari Kumar, chief of air staff है Vivek Ram Chaudhary, second chief of defence staff है अनिल चौहान। तो जो बिपिन रावत के बाद सेकंड जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बने हैं अनिल चौहान है वर्तमान में। नेक्स्ट सवाल, ये भी करंट अफेयर का, justice project, world justice project WJP द्वारा जारी रूल ऑफ लॉ इंडेक्स रोली 2022 में भारत की rank, rule of law index जो कि वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट के द्वारा जारी किया गया, इसमें भारत की 2022 में रैंक है सेवेंटी सेवन, तो सतहत्तरवीं रैंक है आउट ऑफ 140 देशों में से 77 है रोली में भारत। भारत में जनगणना कौन सा मंत्रालय कराता है? तो जनगणना आती है गृह मंत्रालय के अधीन। तो दशक की 10 वर्ष में जनगणना होती है, इसके संचालन की जिम्मेदारी भारत के महारजिस्ट्रार एवं जनगणना आयुक्त की रहती है। तो महारजिस्ट्रार और जनगणना आयुक्त की जिम्मेदारी रहती है भारत में जनगणना कराने की। उन्नीस सौ इक्यावन के बाद की सभी जनगणनाएं 1948 की जनगणना एक्ट के तहत कराई गई है। तो जनगणना एक्ट 1948 है। 2021 में जो जनगणना है वो कौन से नंबर की है? तो ये दोस्तों 2021 की जनगणना है, जैसे कि सोलहवें नंबर की है 2021 की जनगणना। 2011 की जनगणना है अठारह सौ बहत्तर से पंद्रहवीं जनगणना थी और आज़ादी के बाद सातवीं जनगणना 2011 की। और जनगणना 2021 से अंग्रेजी और आठवीं अनुसूची की 22 अनुसूचित भाषाओं में से 18 भाषाओं में होगी और 2011 की जनगणना हुई थी 16 भाषाओं में। नेक्स्ट सवाल है, वर्ष 2022 के व्यास सम्मान के लिए किस उपन्यास को चुना गया? 2022 का व्यास सम्मान दिया गया पागल खाना उपन्यास को। इस उपन्यास के ऑथर हैं डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी का उपन्यास पागल खाना व्यास सम्मान दिया गया। और बत्तीसवां सरस्वती सम्मान 2022 दिया गया है ये दोस्तों तमिल लेखक शिव शंकरी को उनके संस्मरण सूर्य वामसम, तो सूर्य वामसम हेतु शिव शंकरी को मिला है बत्तीसवां सरस्वती सम्मान सूर्य वामसम हेतु शिव शंकरी को।
नेक्स्ट अपना सवाल है, भारत में शहरी एवं ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत 2011 में कितना था? अब भारत में ये जनगणना का जो 2011 सेंसस Top Trending GK search करना, जो ये पूरा मैंने डिटेल में अलग से सवाल बताया था, सेम एग्जैक्ट सवाल। शहरी जनसंख्या भारत में है इकतीस पॉइंट सोलह फीसदी और ग्रामीण है अड़सठ पॉइंट आठ परसेंटेज। शहरी ध्यान रखिएगा इकतीस पॉइंट सोलह है शहरी और अड़सठ पॉइंट आठ यानी सत्तर के आसपास ग्रामीण है, तीस के आसपास शहरी है। और भारत में शहरीकरण का स्तर, जिसे आर्थिक विकास का सूचकांक भी माना जाता है, दो हज़ार एक में सत्ताईस पॉइंट इक्यासी फीसदी था, तो शहरीकरण सत्ताईस पॉइंट इक्यासी से 2011 में बढ़कर इकतीस पॉइंट सोलह हो चुका है। 2011 की जनगणना में शहरीकरण की उच्चतम स्तर पर दिल्ली रैंक फर्स्ट पर है। राज्यों में बात करें तो बासठ पॉइंट दो फीसदी शहरी आबादी के साथ गोवा अब सबसे अधिक शहरीकृत राज्य है। एक तरफ मैं बोल रहा हूँ शहरी जनसंख्या इकतीस पॉइंट सोलह फीसदी है भारत में ओवरऑल, और गोवा ऐसा राज्य है सबसे अधिक शहरीकृत, इसमें बासठ पॉइंट दो फीसदी शहरी आबादी है। सभी राज्यों और यूटी में दिल्ली सत्तानवे पॉइंट पाँच फीसदी शहरी आबादी, यूटी में चंडीगढ़ है सत्तानवे पॉइंट पच्चीस फीसदी शहरी आबादी के साथ सबसे अधिक शहरीकृत है दिल्ली और चंडीगढ़। और प्रमुख राज्यों में शहरीकृत में गोवा टॉप पर है, गोवा के बाद मिजोरम, तमिलनाडु, केरल, महाराष्ट्र सबसे अधिक शहरीकृत राज्य है। तो सबसे कम शहरीकृत या फिर ग्रामीण आबादी सबसे अधिक, तो हिमाचल प्रदेश की बात करें नवासी पॉइंट सत्तानवे फीसदी ग्रामीण आबादी के साथ सबसे अधिक ग्रामीण राज्य है, जिसके बाद बिहार का स्थान है। तो हिमाचल प्रदेश में ग्रामीण आबादी ज़्यादा है और गोवा में शहरी आबादी ज़्यादा है। और 2011 की जनगणना के अनुसार देश में कुल ग्रामीण जनसंख्या 833.1 मिलियन है। फोलिक अम्ल किस विटामिन के रूप में मिलता है? तो फोलिक एसिड आपको पता है बी नाइन को कहा जाता है। यदि आपको विटामिन के केमिकल नाम पता है तो इजीली बी नाइन को कहा जाता है फोलेट या फोलिक एसिड। ए को रेटिनॉल कहा जाता है, बी वन को थायमिन, बी टू को राइबोफ्लेविन, बी थ्री को नियासिन, बी फाइव को पेंटाथोनिक एसिड, बी सिक्स को पायरिडॉक्सिन, बी सेवन को बायोटिन, बी नाइन को फोलिक एसिड, बी ट्वेल्व को साइनोकोबाल्मिन, विटामिन सी को एस्कॉर्बिक एसिड कहा जाता है, डी को कैल्सीफेरॉल, ई को टोकोफेरॉल और के को कहा जाता है फाइटोनेडोइन। नेक्स्ट अपना सवाल है, हर्षिका रामचंद्र किस खेल से संबंधित है? सेम सवाल थर्ड सेट ने पूछा है कि हर्षिका रामचंद्र है वो कौन से राज्य से है। तो यहाँ पर बता दूं सेकंड सेट में है कि हर्षिका रामचंद्र किस खेल से है, तो स्विमिंग से है। ये सवाल बार बार क्यों आ रहा है? क्योंकि जो छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल हुआ है इसमें ये बेस्ट एथलीट रही है, यानी बेस्ट पुरुष एथलीट के मामले में है साजन प्रकाश, केरला से है, और स्विमिंग से ही हर्षिका रामचंद्र है कर्नाटक से। छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल में सर्वश्रेष्ठ महिला एथलीट है हर्षिका रामचंद्र, ये है स्विमर। नेक्स्ट बात करूं जो छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल से सवाल आने की संभावना और बढ़ जाती है आने वाले एग्जाम्स के लिए, तो टॉप पर है सर्विसेज, और टॉप पर राज्य कौन सा है तो वो है महाराष्ट्र, यानी ओवरऑल मेडल में भी टॉप पर है महाराष्ट्र 140 मेडल, लेकिन गोल्ड मेडल में जो ज़्यादा है उसकी रैंक फर्स्ट रहती है, तो उस मामले में सर्विसेज टॉप पर है। उसके बाद अपना महाराष्ट्र है एक पदक के साथ यहाँ पर सेकंड स्थान पर है, जिसमें उनतालीस गोल्ड है, लेकिन सर्विसेज के इकसठ गोल्ड है, इसलिए टॉप पर है, लेकिन एक सौ अट्ठाईस ही टोटल है सर्विसेज के, हालांकि 140 है वो ज़्यादा है महाराष्ट्र के, गोल्ड कम है इसलिए। थर्ड आपका हरियाणा है। राष्ट्रीय खेल 2022 हुए कहाँ पर है? छत्तीसवें, तो गुजरात की छह सिटी अहमदाबाद, गांधीनगर, सूरत, वडोदरा, राजकोट और भावनगर में। बेस्ट पुरुष एथलीट साजन प्रकाश है, जिनके पांच गोल्ड, दो सिल्वर और एक ब्रॉन्ज है। बेस्ट महिला एथलीट है कर्नाटक की चौदह साल के हर्षिका रामचंद्र, छह गोल्ड एक ब्रॉन्ज मेडल है। और नेक्स्ट आपके सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल होंगे वो गोवा में होंगे और अड़तीसवें राष्ट्रीय खेल उत्तराखंड में होंगे। मातृभाषा में प्राथमिक शिक्षा को किस आर्टिकल में सुरक्षित किया गया है? मातृभाषा में प्राथमिक शिक्षा को आर्टिकल 350 ए में प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा की सुविधा के बारे में बताया गया है आर्टिकल 350 ए में। अगला सवाल देखते हैं, इसरो द्वारा कौन सा ह्यूमनॉइड रोबोट को भारत के पहले मानव युक्त अंतरिक्ष मिशन गगनयान पर भेजा जाएगा? तो मानव युक्त अंतरिक्ष मिशन में भारत का एक रोबोट जाएगा, उसका नाम है व्योम मित्र। तो व्योम मित्र रोबोट है ये इसरो के द्वारा बनाया गया है, एक महिला रोबोट है, ये महिला ह्यूमनॉइड रोबोट है। इस रोबोट का उपयोग किया जाएगा इसी गगनयान मिशन में। नेक्स्ट अपन देखते हैं यहाँ पर विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है। हिंदी दिवस की बात करें तो दो दिवस आते हैं। राष्ट्रीय हिंदी दिवस पूछे तो 14 सितंबर को मनाते हैं, विश्व हिंदी दिवस पूछे तो 10 जनवरी को मनाते हैं। विश्व 10 जनवरी को क्यों मनाते हैं? क्योंकि पहला विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ था 10 जनवरी 1975 को नागपुर में, इसलिए 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाते हैं। और 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस क्यों मनाते हैं? क्योंकि 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने हिंदी को राजभाषा का दर्जा दिया। अब लेटेस्ट विश्व हिंदी सम्मेलन है वो बारहवां हुआ है, वो हुआ है फरवरी 2023 में नाडी फिजी में आयोजित हुआ है बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन। अगला सवाल है, मतुआ धर्म महामेला किस राज्य में मनाया जाता है? तो मटुआ धर्म महामेला पश्चिम बंगाल में मनाया जाता है। श्री हरिचंद ठाकुर की 212वीं जयंती मनाने के लिए मेले का आयोजन किया गया पश्चिम बंगाल में, मटुआ धर्म महामेला वेस्ट बंगाल में। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में जो बारह सदस्य मनोनीत किए जाते हैं ये किस संविधान से ग्रहण किया गया है, एडॉप्ट किया गया है? तो राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में सदस्यों का नामांकन आयरलैंड से भारत के संविधान द्वारा उधार किया लिया गया। तो आयरलैंड में ये प्रावधान राज्यसभा में बारह सदस्यों वाला भारत में एडॉप्ट किया गया है आयरलैंड से। अब यहाँ पर बात करूं बारह सदस्य होंगे वो किस फील्ड से होंगे? कला, साहित्य, विज्ञान, समाज सेवा के विशेष ज्ञान वाले यहाँ पर व्यक्ति होते हैं। रशिया के संविधान से एक सवाल पहले टीसीएस ने पूछा था, पंचवर्षीय योजना कहाँ से ली गई? रशिया से। बाकी मौलिक कर्तव्य रशिया से, जर्मनी से आपातकाल वाला है, ऑस्ट्रेलिया से प्रस्तावना की भाषा और समवर्ती सूची का प्रावधान, आयरलैंड से नीति निर्देशक सिद्धांत, राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल की व्यवस्था, ब्रिटेन से संस्थात्मक शासन प्रणाली और एकल नागरिकता, यूएसए से फंडामेंटल राइट और न्यायिक पुनरावलोकन की अवधारणा, साउथ अफ्रीका से संविधान संशोधन की प्रक्रिया एडॉप्ट की गई है। नेक्स्ट अपना है नामदफा नेशनल पार्क कहाँ पर है? तो नामदफा नेशनल पार्क है ये दोस्तों चेंगलेंग जिला अरुणाचल प्रदेश में है नामदफा राष्ट्रीय उद्यान। भारत में क्रेटर झील कौन सी है या फिर ज्वालामुखी विस्फोट विस्फोटों से बनी हुई झील कौन सी है? तो लोनार झील है महाराष्ट्र की, जिसे क्रेटर कह सकते हैं, जो ज्वालामुखी विस्फोटों और गतिविधियों के कारण भूमि पर बना एक गोलाकार अवसाद है। तो महाराष्ट्र की लोनार झील है यहाँ पर क्रेटर झील। और अन्य जैसे आपको पूछे जाए टेक्टोनिक झील कौन सी है, तो पृथ्वी की परत के भूकंप वगैरह आने से टेक्टोनिक झील है। लद्दाख की पेंगोंग तसो झील एक टेक्टोनिक झील है। हिमानी झील है जो कि हिमाद्री अपरन अपरदन के कारण बनती है, वो कश्मीर की गंगाबल झील है। भूस्खलन झील है, ये है गढ़वाल की गोहना झील। नेक्स्ट अपना सवाल देखते हैं, उस पहले भारतीय राज्य का नाम बताइए जहां हर घर में कम से कम एक सदस्य का एक बैंक खाता है। मतलब ऐसा कोई घर नहीं होगा जिसमें एक सदस्य का कम से कम एक बैंक खाता नहीं हो। तो वह पहला राज्य कौन सा है जहां हर घर में कम से कम एक सदस्य का एक बैंक खाता तो है ही है। तो केरल वह पहला राज्य बन गया जहां हर घर में कम से कम एक सदस्य का एक बैंक खाता तो है ही है। तो ये बनाया गया है प्रधानमंत्री जनधन योजना के तहत ये राज्य केरल। चुनाव आयोग की स्थापना कब की गई? चुनाव आयोग की स्थापना 25 जनवरी 1950 को की गई, इसलिए 25 जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय मतदाता दिवस। अब आप बताना एनएसएसओ की भी स्थापना पूछी या फिर नहीं पूछी है, तो दोनों की स्थापना 1950 में हुई है, चुनाव आयोग और एनडब्ल्यूएसओ। एनडब्ल्यूएसओ यानी नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस। अगला सवाल देखते हैं यहाँ पर, संतोष ट्रॉफी 2022-23 कहाँ पर हुई है? तो ये ट्रॉफी हुई है दो जगह, एक तो भारत में हुई है, एक हुई है रियाद सऊदी अरब में। नॉकआउट मुकाबले रियाद सऊदी अरब में हुए हैं, ग्रुप स्टेज और फाइनल राउंड है वो भारत में हुआ है। संतोष ट्रॉफी फुटबॉल का टूर्नामेंट है, राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप है। ये संतोष ट्रॉफी 2022-23 की विजेता टीम है कर्नाटक और उप विजेता टीम है मेघालय। सबसे अधिक संतोष ट्रॉफी अब तक जीती है वो वेस्ट बंगाल ने जीती है, 22 टाइटल उनके नाम है। वंदे मातरम गीत जो है पहली बार किस कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता में गाया गया था? वंदे मातरम गीत पहली बार अठारह सौ छियानवे में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की कलकत्ता अधिवेशन में, जिसकी अध्यक्षता कर रहे थे रहमतुल्ला एम सायनी। तो रहमतुल्ला एम सायनी की अध्यक्षता के अठारह सौ छियानवे के कलकत्ता अधिवेशन में पहली बार वंदे मातरम राष्ट्रीय गीत गाया गया, जिसके रचयिता है बंकिम चंद्र चटर्जी। अब नेक्स्ट बात करूं नेशनल एंथम जनगण मन की, जिसे रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा है। ये 1911 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में 1911 में राष्ट्रीय गान गाया गया, जिसके अध्यक्ष थे इस 1911 के कलकत्ता अधिवेशन में बिशन नारायण धर थे। अगला सवाल है, किस मुगल शासक को रंगीला बादशाह के नाम से जाना जाता है? तो मुगल शासक मोहम्मद शाह को। अंतिम सवाल, स्वतंत्रता सेनानी उषा मेहता का संबंध किससे है? तो उषा मेहता का संबंध भारत छोड़ो आंदोलन के समय है। किससे है? भारत छोड़ो आंदोलन से है उषा मेहता का संबंध। तो ये खुफिया कांग्रेस रेडियो चलाने के कारण पूरे देश में विख्यात हुई है। तो ये खुफिया कांग्रेस रेडियो में एंकर के रूप में बोलती थी। खुफिया का मतलब है कांग्रेस से सॉरी अंग्रेजों से चुपके चुपके जगह बदल कर बार बार रेडियो से न्यूज़पेपर वगैरह है, गांधी जी वगैरह के जो भाषण है वो प्रचारित ये करता थे रेडियो के रूप में, लेकिन बाद में ये पकड़े गए जिसको जिनको जेल में डाल दिया गया है। जगह चेंज करके रेडियो चलाते थे। उषा मेहता इनका नाम है, स्वतंत्रता सेनानी के नाम में ये भारत छोड़ो आंदोलन से जुड़े हुए हैं। बॉम्बे प्रेसिडेंसी में इनका जन्म हुआ। तो इस टाइप से 25 में से 21 सवाल सेकंड शिफ्ट के मिलेंगे। थर्ड शिफ्ट के सवालों के साथ ऑलरेडी सवाल आ चुके हैं, इसका जैसे आंसर वगैरह ले लेंगे तो पूरा कंटेंट टाइप करके थर्ड शिफ्ट के सवाल आपको मॉर्निंग में मिल जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर देना। जो भी कैंडिडेट एग्जाम दिया है कमेंट सेक्शन में बताना आपके कितने सवाल करेक्ट हो पा रहे हैं। और आपके लिए जो इंपॉर्टेंट अपडेट है वो यदि आप एसएससी जीडी जैसे एग्जाम को अभी टारगेट कर रहे हो तो Testbook से Test Series ज़रूर लगाना। जब तक आप Test Series नहीं लगाते हो एग्ज़ाम में आपकी तैयारी पचास परसेंटेज रह पाती है, कॉन्फिडेंस नहीं आता, टाइम मैनेजमेंट बेहतर नहीं होता है। तो अभी आप ज्वाइन कर सकते हो क्योंकि अभी सबसे बड़ा डिस्काउंट चल रहा है, आज तक ऐसा डिस्काउंट नहीं आया। TTGK कूपन कोड यूज़ करना, एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।